तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की, और आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं बेहद शानदार सवाल, बोर्ड एग्जामिनेशन की पहली पसंद और Inverse Trigonometry में शानदार सवालों में से एक, यानी कि prove that tan inverse cos x upon 1 plus sin x will be equal to pi by 4 minus x by 2 provided that x is x belong to minus pi by 2 से pi by 2। दो तरीकों से इन सवालों को मैं आप लोगों को कराऊंगा, दो तरीके कराऊंगा। सबसे पहले पहले तरीके से बात करते हैं। तो पहले तरीके से जब मैं बात करूंगा तो मैं लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलूंगा। ऑब्वियसली दूसरे तरीके में भी मैं लेफ्ट हैंड साइड को ही लेके चलूंगा, लेकिन मैं लेफ्ट हैंड साइड को जब लेके चलूंगा और मुझे ये बात प्रूव करनी है तो मुझे ये पता होना चाहिए कि मैं Inverse Trigonometry कर रहा हूं। और Inverse Trigonometry में जब तक tan इनवर्स के अंदर tan थीटा नहीं बनेगा ना, जब तक tan इनवर्स के अंदर नहीं बनेगा tan थीटा, जब तक tan इनवर्स से tan कटेगा नहीं, थीटा बाहर आएगा नहीं, तब तक pi by four minus x by two आपकी वैल्यू आ नहीं सकती। यानी कि किसी भी कीमत पर आपको ये ब्रैकेट के अंदर की चीज को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, आपको इसे सॉल्व करना ही पड़ेगा और आपको इसे tan में कन्वर्ट करना पड़ेगा किसी भी कीमत पर। शुरुआत करते हैं, इधर देखिएगा, देखिए आपको एक चीज और नजर आ रही होगी, एक चीज दूरदर्शिता कोई चीज होती है ना, क्या नजर आ रहा है कि यहां पर एंगल x है और यहां पर एंगल x बाई टू है। तो अगर मुझे ऐसी जरूरत पड़ी कि मैं हाफ एंगल कर दूं तो मैं फिर संकोच नहीं करूंगा, मैं कर दूंगा, क्योंकि मुझे दिख रहा है हाफ एंगल से बात बन रही है। बात सुनिएगा, देखिए tan इनवर्स के अंदर है cos x divided by 1 plus sin x। अब इस वाले sin x को देखिए, हम एक आइडेंटिटी जानते हैं कि sin 2x होता है भाई 2 sin x cos x। अगर मैं एंगल को हाफ करूं तो एंगल हाफ इधर भी हो जाएगा, इधर भी हो जाएगा, इधर भी हो जाएगा, तो ये कट जाएगा, तो बचेगा sin x will be equal to 2 sin x by 2 cos x by 2। तो यहां से sin x को लिख सकते हैं 2 sin x by 2 cos x by 2। देखिए जैसे ही मैंने जैसे ही मैंने sin x को 2 sin x by 2 cos x by 2 लिखा, वैसे ही इस वन के जो है वो कान एकदम से खड़े हो गए। भाई इस वन ने ये कहा कि अगर ये 2 sin x by 2 cos x by 2 है ना, तो मुझे इस वन ने कहा कि मुझे तो यहां पर a प्लस बी का होल स्क्वायर नजर आ रहा है, क्योंकि मुझे यहां 2ab नजर आ गया। तो वन कह रहा है कि मैं, मैं क्लास टेंथ की मदद से मैं भी तो बदल सकता हूं, मैं भी तो लिखा जा सकता हूं। और using class tenth, refer class tenth, क्या पढ़ा था? साइन स्क्वायर चीज प्लस कॉस स्क्वायर चीज किसके बराबर होता है? वन के। और वहां पर जो चीज, शर्त क्या थी इस फॉर्मूले की, कि जो चीज साइन स्क्वायर के अंदर होगी सेम चीज कॉस स्क्वायर के अंदर होनी चाहिए। तो अगर मान लो इसके अंदर चीज एक्स बाई टू है तो इसके अंदर भी एक्स बाई टू होनी चाहिए। तो आप ये जानते हैं कि sine square x by two plus cos square x by two one होगा, लेकिन आज आप ये भी जान लीजिए कि वन की जगह आप ऐसा लिख सकते हैं। तो मैंने वन की जगह लिख दिया, क्या लिख दिया? ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, मजा आना चाहिए ना, मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए। क्या लिख दिया? Sine square x by two plus cos square x by two, ऐसा लिख दिया। अब यहाँ पर देखने से साफ साफ नजर आ रहा है a square plus b square plus two a into b, तो बन गया ना ए प्लस बी का होल स्क्वायर, बन तो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब ये कॉस एक्स जो है ना ऊपर बैठा बैठा नाराज हो गया हमसे, कहता है यार एक बात बताओ क्या दुश्मनी है मेरे से। मैंने कहा बात क्या हुई, बात तो बता। कहता है क्या डिनोमिनेटर तुमने पूरा बदल दिया, हाफ एंगल में कर दिया, जो चाहिए था तुमने किया, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे भी हाफ एंगल में बदलो, मुझे भी हाफ एंगल में बदलो। तो यहाँ पर cos x के हमारे पास तीन फॉर्मूले अवेलेबल हैं, लेकिन हम उस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे जो cos x cos और sin में दोनों में जाएगा। ऐसा क्यों करेंगे, जरा मेरी बात सुनिएगा। देखिए tan इनवर्स के अंदर ऊपर लिखा जाना बाकी है cos x, लेकिन नीचे लिखा जाएगा sin x by two plus cos x by two का होल स्क्वायर। तो अगर डिनोमिनेटर sin में भी है और cos में भी है, तो यही, यही रिक्वायरमेंट हम न्यूमरेटर से भी करेंगे कि वो भी sin और cos दोनों में आ जाए। तो हमने cos 2x का एक ऐसा फॉर्मूला पढ़ा हुआ है बेटा जी जो cos और sin दोनों में जाएगा, और cos 2x का वो फॉर्मूला होता है cos square x minus sin square x। और अगर हम प्रथा चालू करते हैं यहाँ पर हाफ एंगल वाली, तो अगर बाई टू यहाँ होगा तो बेटा यहाँ भी होगा, तो बेटा यहाँ भी होगा, तो cos x can be written as cos square cheese minus sin square cheese, where cheese is, where cheese is x by two. जरा इधर आइए, तो ये लिखा जा सकता है cos square x by two minus sine square x by two. और छोटा सा बच्चा भी अगर घर में होगा ना, वो भी एकदम फड़फड़ा उठेगा, बताने लगेगा भैया ये तो a square minus b square लिखा है, क्योंकि उसे भी पता है, ये बात तो बच्चे बच्चे को पता है, बच्चा बच्चा इस बात को जानता है। तो यहाँ पर tan इनवर्स के अंदर आ जाएगा, tan इनवर्स के अंदर आ जाएगा a square minus b square क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। देखिए ध्यान यही होगा तो हमें भी अच्छा लगेगा और सवाल भी बुरा नहीं मानेगा, नहीं तो फिर दोनों हम लोग बुरा मान जाएँगे, ऐसा हो जाएगा। नीचे क्या हो जाएगा भाई, नीचे तो sin x by two plus cos x by two लिखो या cos x by two plus sin x by two लिखो, it's up to you. Two plus three, three plus two, it's up to you, it's up to you, ये आपकी समझ है, ठीक है जी। और cos x by two plus sin x by two और cos x by two plus sin x by two एक बार जो है वो कट जाएगा, तो जो बचेगा वो बेहद खूबसूरत बचेगा और हमारा काम जो है वो आसान करता हुआ निकल जाएगा। जरा मेरी बात पर थोड़ा सा गौर कीजिएगा और इधर देखिएगा सर, ध्यान से, सबका ध्यान यही होना चाहिए भाई। तो क्या हो जाएगा, tan इनवर्स के अंदर बचेगा, क्या बचेगा अभी tan इनवर्स के अंदर, cos x by two minus sin x by two, क्या बचेगा, cos x by two minus sin x by two whole divided by Cos x by two plus sine x by two. अब देखिए ये बात तो मैंने आपको क्लास मतलब इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले बताई थी, हम Inverse Trigonometry पढ़ रहे हैं और Inverse Trigonometry में tan इनवर्स के अंदर tan थीटा होना चाहिए, तो रिक्वायरमेंट है इसे tan होने की। तो बच्चा बोलता है सर इतना गुस्सा करने की क्या बात है, कॉस और साइन है, आप कॉस एक्स से डिवाइड कर दो, मामला tan में चला जाएगा, काहे परेशान होना है, हैं? tan में चला जाएगा। बात सुनिएगा, तो अगर आप कॉस एक्स बाई टू से डिवाइड कर दें तो अंदर हो जाएगा one minus tan x by two upon one plus tan x by two. बाकी आप समझदार हैं। एक बच्चा ना, एक बच्चा फड़फड़ा उठा और बोलता है सर, मैंने कहा बोल सर, मैंने कहा बोल तो सही। कह रहा है सर अंदर फॉर्मूला नजर आ रहा है tan x minus tan y का। मैंने कहा क्या बात कर रहा है? कह रहा सर सही बात कर रहा हूं। मैंने कहा कैसे? कह रहा सर देखो tan of x minus y क्या होता है? मैंने कहा tan of x minus y होता है tan x minus tan y upon one plus tan x tan y. बच्चा बोलता है वही फॉर्मूला है ये अंदर। मैंने कहा क्या बात कर रहा है? कह रहा सही बात कर रहा हूं। कह रहा देखो ये tan x minus tan y one plus tan x tan y. मैंने कहा कुछ चीजें तो है ही नहीं, तूने ऐसे उंगली तो करी लेकिन वो चीजें थी नहीं। कह रहा सर हैं। मैंने कहा बता कैसे? कह रहा सर देखो ये वन जो है ना, ये जो वन है it can be written as tan forty five tan pi by four. मैंने कहा चल तेरी बात मान ली। Sir tan x by two के मल्टीप्लाई में क्या है? मैंने कहा कुछ भी नहीं। कह रहा सर अगर कुछ भी नहीं है तो क्या है? मैंने कहा फिर वन है, क्योंकि कुछ भी नहीं इंटू वन कुछ भी नहीं रह जाएगा भाई, tan x by two into one करोगे तब भी tan x by two रह जाएगा। <coughs> उस वन की जगह मैं लिख सकता हूं, जो मल्टीप्लाई में वन है उस वन की जगह मैं लिख सकता हूं tan pi by four. बच्चा बोलता है सर बन गया माहौल, प्लेटफॉर्म तैयार, अब आ जाओ। मैंने कहा बता। कह रहा tan x minus tan y upon one plus tan x tan y. मैंने कहा क्या बात है, क्या बात है। तो tan इनवर्स के अंदर जो बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, tan of x minus y, यानी pi by four minus x by two. और हां tan इनवर्स के अंदर गया tan थीटा, तो बाहर आएगा थीटा, लेकिन बेसिक Inverse Trigonometry मार देती है, बेसिक, बेसिक Inverse Trigonometry. भाई tan इनवर्स के अंदर गया tan थीटा, तो बशर्ते बाहर थीटा आएगा, अनडाउटेडली थीटा आएगा, बशर्ते थीटा उसकी रेंज में तो हो। भाई थीटा जो है वो उसकी रेंज में तो हो, थीटा उसकी रेंज में तो हो। और रेंज क्या है, थीटा ओपन कहां से कहां तक होना चाहिए, जीरो से पाई बाई टू तो होना चाहिए, ओपन जीरो से पाई बाई टू होना चाहिए, ओपन जीरो से पाई बाई टू होना चाहिए। तो क्या हमारा theta pi by four minus x by two, ये बातें आपको समझ में आनी चाहिए, क्योंकि मैं मानता हूं कि अगर आपने pi by four minus x by two निकाल के रख भी दिया बाहर तो आपका आंसर आ गया, आप खुशी खुशी हर्ष और उल्लास में जो है वो आप नाच गाने लगेंगे, लेकिन एटलीस्ट आपने क्या किया है ये भी तो आपको पता होना चाहिए। आंसर तो आ चुका है, तो बच्चा बोलता है tan इनवर्स के अंदर जाएगा tan थीटा, तो बाहर थीटा आएगा। तो ये जो थीटा है ये आपका नाइन, जीरो से नाइनटी होना चाहिए, अगर नहीं है तब आपके लिए मुश्किल की बात है। तो बच्चा बोलता है सर चेक करें, मैंने कहा कर ले, एक मिनट लगेगा, कर ले। इस वाली बात को मैं हटाना चाहूंगा, हटाना चाहूंगा। चलिए खैर हटाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं चेक करते हैं, चेक कर लेते हैं। देखिए x जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है माइनस नाइनटी से बड़ा और नाइनटी से छोटा। भाई आपको x नहीं माइनस एक्स ये बनाना है ना, आपको तो माइनस की जरूरत है, नेगेटिव का मल्टीप्लाई करिए तो इनइक्वालिटी बदल जाएगी, माइनस का नाइनटी हो जाएगा, इनइक्वालिटी बदल जाएगी और ये प्लस का नाइनटी हो जाएगा। अब आप क्या करिएगा, माइनस एक्स तो मिल गया, डिवाइडेड बाय टू और कर दीजिएगा, डिवाइडेड बाय टू करिएगा, ये पाई बाय फोर हो जाएगा, ये पाई बाय फोर हो जाएगा। भाई इसमें पाई बाय फोर और ऐड कर दीजिएगा तो pi by four plus pi by four pi by two हो जाएगा, pi by four minus x by two हो जाएगा और minus pi by four plus pi by four हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा। तो pi by four minus x by two जो है वो जीरो से नाइनटी है। वही तो हम कह रहे थे कि अगर थीटा जो है वो जीरो से नाइनटी है तो tan इनवर्स के tan, अंदर tan थीटा जाने पर थीटा बाहर आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो रेंज है tan इनवर्स की। तो tan इनवर्स के अंदर जाएगा tan थीटा, तो ये बाहर निकल के आ जाएगा थीटा, यानी pi by four minus x by two, क्योंकि ये बिलोंग करता है जीरो से पाई बाय टू ओपन, इसलिए बाहर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं ये वाला तरीका जो है वो आपको बेहद पसंद आया होगा और बेहद आपको अच्छा और आसान जरूर लगा होगा। लेकिन एक दूसरा तरीका भी मेरे पास है, शायद आपको, शायद आपको वो पसंद आ जाए। और हां, एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कौन सा तरीका आपको पसंद आया था। ठीक है जी, देखते हैं तरीका नंबर टू क्या कहता है। तो चलिए देखते हैं इसका दूसरा तरीका, और दूसरा तरीका आपको पसंद आएगा या नहीं आएगा ये आप मुझे जरूर बताएंगे। सुनिएगा मेरी बात। देखिए tan इनवर्स के अंदर दिया हुआ है cos x, और cos x को मैं लिखना पसंद करूंगा sin 90 माइनस एक्स। ठीक है जी, ध्यान से देखते रहिएगा। वन प्लस वन प्लस, इस sin x को मैं लिखना पसंद करूंगा cos 90 minus x, cos 90 minus x। ये असल में मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मुझे वन प्लस के साथ जो है ना cos थीटा अगर मिल जाए, वन प्लस के साथ अगर cos थीटा मिल जाए तो वो two cos square theta by two हो जाता है। भाई ऐसा ना आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए। भाई cos टू एक्स का एक फॉर्मूला है two cos square x minus one, तो माइनस वन इधर आ गया तो one plus cos two x by two होता है cos स्क्वायर एक्स, और हाफ एंगल करोगे तो इधर एक्स रह जाएगा, इधर एक्स बाई टू हो जाएगा। तो मैं वही कह रहा हूं कि अगर मुझे मिल गया one plus cos x, one plus cos theta, तो वन प्लस कॉस थीटा क्या हो जाएगा, two cos square theta by two हो जाएगा। तो इसलिए मुझे वन के साथ साइन एक्स जो है वो कुछ अच्छा लग नहीं रहा था। बात सुनते रहिएगा। और जब ये चेंज हो जाएगा तो ऊपर अगर आपने बना लिया साइन थीटा, तो अभी आपने देखा two sine theta by two cos theta by two, मजा आएगा सुनिएगा। तो tan इनवर्स के अंदर हो जाएगा Sine theta तो ये हो जाएगा two sine theta by two, इस एंगल का हाफ हो जाएगा pi by four minus x by two, two sine theta by two cos theta by two, ये भी हो जाएगा pi by four minus x by two. One plus cos theta हो जाएगा two cos square, cos square है तो दो बार लिख दीजिएगा, थीटा बाई टू तो हो जाएगा pi by four minus x by two और ये हो जाएगा pi by four minus x by two, ऐसा हो जाएगा। और पाई बाय फोर कॉस से कॉस कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, sine theta by cos theta तो टेन इनवर्स के अंदर आ जाएगा। अरे बताओ कौन सा, कौन सा तरीका आपको पसंद आया? Pi by four minus x by two, और यहां टेन इनवर्स से टेन कट जाएगा, बचेगा pi by four minus x by two. और हां pi by four minus x by two उसकी रेंज में है, ये बात हमें पता है। जरूर बताइएगा तरीका वन या तरीका टू। आज के लिए इतना ही, thank you.